ध्यान रखिए, बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो होने वाला है, चाहे आपका शॉर्टलिस्टेड हुआ हो या नहीं हुआ हो, आपने एग्ज़ाम्स दी है, यानी कि जितने भी कैंडिडेट ने फॉर्म फिल किया नहीं, जितने भी कैंडिडेट ने एग्ज़ाम दिया है, उन सारे स्टूडेंट के लिए ज़रूरी वीडियो। अगर आपने एग्ज़ाम नहीं दिया है तो आपके लिए कोई भी वीडियो नहीं है, आप वीडियो को छोड़ के जा सकते हैं। आपने एग्ज़ाम दिया है तो वीडियोज़ को पूरा देखिएगा। तो आइए शुरू करते हैं। मैं इस वीडियो में बताने वाला हूँ, देखिए गाइस, बहुत सारी एग्जामिनेशंस होती है, पीएसयू का एग्ज़ाम्स होता है, बहुत सारी सेंट्रल भी होती है, लेकिन हम टेक्निकल फील्ड से हैं, आईटीआई हो, डिप्लोमा हो, इंजीनियरिंग फील्ड से, उसी के बेसिस पे बात करेंगे। जितनी भी टेक्निकल जॉब्स होती है, ऑलमोस्ट पीएसयू जो होती है, सभी पीएसयू नहीं, ऑलमोस्ट कुछ कुछ पीएसयू, जब आप एग्ज़ाम्स देने जाओगे तो जो मान लीजिए आपका घर अगर झारखंड है, झारखंड में धनबाद, जैसे कि मैं अपना एग्ज़ाम्स पर एग्जाम्पल लेता हूँ, मेरा घर धनबाद है, अगर मैं एग्ज़ाम्स देने के लिए रांची जाता हूँ या फिर मैं एग्ज़ाम्स देने के लिए गुवाहाटी, नोएडा, दिल्ली कहीं पर भी जाता हूँ, तो एग्ज़ाम्स जो देने के लिए जा रहा हूँ, जो खर्चा है जिसे बोलते हैं ट्रेवलिंग, और उसका जो खर्चा है उसे बोलते हैं टीए, यानी कि ट्रेवलिंग अलाउंस, तो ये गवर्नमेंट प्रोवाइड करती है। तो सेम चीज़ पावर ग्रिड भी गवर्नमेंट जो है वो प्रोवाइड कर रही है आप सभी कैंडिडेट के लिए टीए, यानी कि जिसने भी फॉर्म फिल किया था, जो एग्ज़ाम्स दिए हैं, उन सभी कैंडिडेट का जो टीए है यानी कि ट्रेवलिंग अलाउंस है वो आपको मिलने वाली है। जो भी कैंडिडेट ने एग्ज़ाम्स दिया है दूर जाके, सभी का पैसा वापस किया जाएगा, यानी ट्रेवलिंग अलाउंस जो आपका खर्चा लगा है वो आपको गवर्नमेंट के द्वारा दे दी जाएगी, चाहे वो ट्रेन का खर्चा हो, चाहे वो बस का खर्चा हो, चाहे वो ऑटो वगैरह का खर्चा हो। लेकिन एक चीज़ का ध्यान रहे, अब यहाँ पर मैं सारी चीज़ें मैं बताने वाला हूँ। जितने भी स्टूडेंट ने टिकट करवाया है, जैसे ट्रेन टिकट आपने स्लीपर ले लिया, क्योंकि स्लीपर का ही पैसा देगी, ये मत समझ लेना कि मैंने third AC first AC book कर लिया यार, गवर्नमेंट हो फर्स्ट एसी का टिकट देगी, नहीं भाई, आपको स्लीपर का ही पैसा दिए जाएगी। उसके बाद बस की टिकट, बस का अगर आपका किराया लगा है यानी कि सेंटर तक पहुंचने में, तो उसका पैसा आपको पीजीसीएल के द्वारा दी जाएगी। तो इसमें क्या-क्या लगने वाला है, ये लिंक कब तक ओपन होगी, फॉर्म कब तक फिलअप कर सकते हैं, आप सभी कैंडिडेट के लिए मैं इस वीडियो में बताने जा रहा हूँ। ऑफिशियल बताऊंगा, जो पहले रिक्रूटमेंट निकल चुकी है जैसे गेट वगैरह की, तो उसी के बेसिस पे बताऊंगा। लेकिन इन्फॉर्मेशंस आप सभी कैंडिडेट के लिए यही मैं बता रहा हूँ, क्या आपने बस टिकट का जो प्रिंट आउट है, जो टिकट होता है, या फिर ट्रेन का टिकट प्रिंट आउट या टिकट आपने रखा है, कमेंट में ज़रूर बताइएगा। क्या आपको याद भी है कि आपका टिकट खर्चा कितना लगा था, बस किराया कितना कितना लगा था? होपफुली बहुत सारे कैंडिडेट को तो पता ही नहीं होगा कि वो ट्रेन से गए थे या फिर बस से गए थे, या फिर कितना खर्चा उनका लगा हो, क्योंकि गवर्नमेंट है गाइस, टिकट का टोटली नंबर वगैरह सबमिट करना होगा तभी आपको पैसे वापस मिलने वाली है, जिसे बोलते हैं टीए क्लाइम। तो आपको क्लाइम करना होगा ट्रेवलिंग अलाउंस का, तभी आपको पैसा मिलने वाली है। अब फटाफट से वीडियोस के नीचे कमेंट करके बताओ कि आपने एग्ज़ाम सेंटर, आपने एग्ज़ाम कहाँ दिया था और क्या आपके पास ट्रेन का टिकट अवेलेबल है, टिकट नंबर अवेलेबल है या फिर बस का टिकट अवेलेबल है या फिर नहीं। चलिए डिस्कस करते हैं। मैं सभी स्टूडेंट को बता दूं, अभी कोई भी ओपन लिंक एक्टिवेट नहीं की गई है, लेकिन बहुत जल्द आपकी ओपन लिंक एक्टिवेट होने वाली है टीए क्लाइम की, क्योंकि रिजल्ट जारी हो चुका है। पहले रिजल्ट में वेट था, रिजल्ट जारी हो चुकी है, उसके बाद आपकी जो कट ऑफ मार्क्स था वो भी रिलीज़ हो चुकी है। तो फाइनल अब जो पावर ग्रिड का काम था टीए कम टीए क्लाइम करने के लिए, उससे पहले रिजल्ट आना ज़रूरी होता है और कट ऑफ लिस्ट। तो फाइनली कट ऑफ लिस्ट वगैरह सब कुछ आ चुका है, पता चल चुका हर एक कैंडिडेट को कि आप शॉर्टलिस्टेड हुए हो या फिर नहीं हुए। तो आपका पैसा वापस मिलने के लिए एक ऑनलाइन फॉर्म के लिए लिंक एक्टिवेट किया जाएगा, जहां पर आप अपना टिकट फॉर्म, अपनी पूरी डिटेल्स, जर्नी की डिटेल्स आपको फिलअप करनी होगी। ओके, अब मैं इसमें जनवरी कुछ डिटेल्स आपको जनरल डिटेल्स में बता देता हूं कि एक्चुअली में फिलअप क्या करना होता था। पहले पावर ग्रिड में जब वैकेंसीज आती थी, जो रिक्रूटमेंट निकलता था, जैसे गेट की, क्लेट की, हाल फिलहाल कुछ दिन पहले निकाली गई थी, कुछ दिन पहले की है ये, तो उसमें टीए क्लाइम करने का इस तरह से फॉर्मेट मिलता था, ऑफलाइन फॉर्मेट है, आप देख सकते हैं ये टीए क्लाइम करने की फॉर्मेट है। लेकिन इस बार जो आने वाली है आईटीआई वालों के लिए, वो आपका ऑनलाइन फॉर्मेट होगा, आपको ऑनलाइन अप्लाई करना होगा। क्या क्या चीज़ें सबमिट करनी पड़ती है सभी कैंडिडेट को पता है कि पहले बैंकिंग डिटेल्स हर एक कैंडिडेट को लिया गया है। अब यहाँ पर डाउट ये है क्या सिर्फ एस टी एस सी वालों को ही पैसा मिलेगा? देखिए ये हमें भी, क्योंकि बैंक डिटेल्स तो सबसे भरवाया गया है, चाहे एस टी एस सी हो, ओ बी सी हो, जो टी ए क्लाइम करने की, तो होपफुली कोई भी ऐसा एग्जामिनेशन उतना होता नहीं कि जो बैंक डिटेल्स भरवाए। तो ये बैंक डिटेल्स लिया है, ओ बी सी का भी लिया है, जनरल का भी लिया है, एस टी एस सी वालों का भी लिया है। तो क्या सबका पैसा वापस होगा? हालांकि हालांकि अभी तो एस टी एस सी वालों का भी होता है, ओ बी सी वालों का भी होता है। पावर ग्रिड ने पहले ओ बी सी वालों का भी किया है, बट नोटिफिकेशन में अभी अटैच नहीं है। तो मैं भी जब तक ऑफिशियल नहीं आ जाता तो ये कभी मत समझना कि ओबीसी का होगा वापस कि नहीं होगा या जनरल का। बाकी बात एस टी एस सी वालों का तो कंफर्म है, पी डब्ल्यू डी वालों का कि टीए वापस आपको मिलने वाले हैं, टीए मिलेगी आपको। कोई बात नहीं, वेट कर लेते हैं, कुछ ही दिन की बात है। मैं आपको सिंपली याद दिलाने के लिए इस वीडियो बनाने का पर्पस रखा हूँ। बहुत सारे कैंडिडेट ने कमेंट भी किया था, बहुत सारे कैंडिडेट को पता भी नहीं होगा कि टीए मिलता है पावर ग्रिड में, ट्रेवलिंग अलाउंस जो आपने खर्चा किया था जाने के लिए, वो पैसा गवर्नमेंट आपको वापस देगी जितना खर्चा हुआ था आपका। ओके, तो इसी प्रकार से होता है पावर ग्रिड का। यहाँ पे क्लाइम होता है, एप्लीकेंट का नाम, कैटेगरी फिलअप करनी पड़ती है, मेलिंग एड्रेस देना पड़ता है आपको। उसके बाद बैंक डिटेल्स ये आपको नहीं पूछा जाएगा क्योंकि पहले आपने फिलअप कर लिया है। अब आपको यहाँ से फिलअप करना होगा जब भी फॉर्म ऑनलाइन आएगी, जैसे कि नियरेस्ट रेलवे स्टेशन हो गया, name of railway station which actual journey कहाँ से कहाँ तक कनेक्टेड थी आपकी, उसके बाद किस जगह पे आपने विजिट किया, एंड सबसे बड़ा चीज़ है ये है आपका जर्नी डिटेल्स, यानी क्लास ऑफ ट्रेवल आपने किस क्लास में किया। ध्यान रखना ओनली स्लीपर का ही मिलता है यार, थर्ड एसी का नहीं मिलता है इसमें। तो स्लीपर की टिकट की आपको मिल जाएगी।
उसके बाद डेट ऑफ टाइम जर्नी, कब से कब तक आपने जर्नी किया ये भी चीज़ देना होगा। ट्रेन नंबर भी देना होगा और ट्रेन का नाम भी देना होगा जब ऑनलाइन फॉर्म आएगी तो। Okay, railway ticket number and bus ticket number, तो आपका बस का किराया अगर लगा है तो बस की टिकट नंबर भी आपको याद रखनी होगी कि वही मैं पूछ रहा हूँ इसीलिए बार बार कि आपने बस का टिकट रखा है प्रिंट आउट करके या फिर फ़ोटो लेके या फिर ट्रेन का टिकट। रेल और बस फेयर टोटल कितना था ये आपको देना होगा। टोटल फेयर का यानी जोड़ जाड़ के आपका कितना पैसा खर्च हुआ यहाँ पर मेंशन कर देना, जो भी अप्रॉक्सीमेटली सात हज़ार छः हज़ार जो भी आपका लगाओ, इतना किसी का होता नहीं है लेकिन मैं अप्रॉक्सीमेटली बता रहा हूँ इतना जो भी लगाओ। उसके बाद आपका नेम एड्रेस वगैरह ये सब चीज़ें कुछ फिल करनी होगी। पेमेंट रिसिप्ट की, पेमेंट आर एस जो आपका जो रुपीज़ है ये सब सब कुछ यहाँ पे अटैच करके आपको सबमिट करना होगा। घबराएं नहीं, इसमें आपको फिलअप नहीं करना है, उसके लिए ऑनलाइन फिलअप की जाएगी। मैं तो ये सिर्फ आपको दिखाने के लिए वीडियोस बना रहा हूँ और याद दिलाने के लिए बना रहा हूँ कि आप सभी कैंडिडेट तैयार हो जाओ कि फॉर्म लिंक एक्टिवेट होने ही वाली है कुछ दिनों में। ओके गाइस, सारे कैंडिडेट से फॉर्म भरवाया होगा, आप सभी कैंडिडेट को पता है। कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट के आप देख सकते हैं यहाँ पर बताया जा रहा है S T S C P W D candidate जो होगा, क्लास रेल फेयर हो गया, बस फेयर होगा, ये सब सारी चीज़ें टी ए जो होता है वो क्लाइम मिल जाता है। ओके, तो ऑलमोस्ट यहाँ पर S T S C P W D के लिए है, लेकिन ओ बी सी वालों को भी पैसा दिया जाता है। ओ बी सी वालों का भी बैंक डिटेल्स भरा गया है, पहले ओ बी सी को पैसा मिला है वापस, टी ए यानी कि ट्रेवलिंग अलाउंस आपको मिला है जितने भी ओ बी सी कैंडिडेट हैं। तो होपफुली मैं भी वेट कर लेते हैं, अभी तक तो इतने ही कैंडिडेट की यह बात है, कुछ ही दिनों की बात है, रिजल्ट आ चुका है, कटअप जारी सब कुछ हो चुका है। अब टी ए क्लाइम के लिए फॉर्म लिंक होगा तो मैं आपको वीडियो बना दूंगा, उसमें फॉर्म कैसे भरनी होगी ये भी बताऊंगा और किसका किसका पैसा मिलेगा ये भी बता दूंगा। ओके गाइस, तो तैयार हो जाइए, अपने ट्रेन टिकट बस टिकट खोज के रखो, जल्दी लिंक एक्टिवेट होने वाली है। और इसके रिगार्डिंग कुछ डाउट है तो कमेंट करके बताना। टिकट आपने I R C T C कर रखा हो या फिर किसी शॉप से किया हो, साइबर कैफे से किया हो, तो वहाँ जाओगे तो वो डेटा मिल जाती है, तो वहाँ जाकर भी आप देख सकते हो। मैं एक हिंट आपको दे दिया हूँ। ओके, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।